हाय गाइस, इस वीडियो में हम लोग बात करेंगे कि IGNOU में BCA का Synopsis कब जमा होता है। Synopsis को आप गाइड्स बायोडाटा, Project प्रपोजल भी कह सकते हैं, ठीक है। तो Synopsis कब जमा किया जाता है BCA में, IGNOU BCA की मैं बात कर रहा हूँ, तो उसके बारे में हम लोग जानने वाले हैं। मैं आपको बता दूं कि IGNOU BCA में जो Synopsis जमा होता है वो फिफ्थ सेमेस्टर में होता है, फिफ्थ फिफ्थ सेमेस्टर का एग्ज़ाम देने से पहले, ठीक है। जिसकी लास्ट डेट, एक तो ये जो जमा जमा होता है Synopsis वो एक साल में दो बार होता है, जैसे कि आप यहाँ देख पाएंगे ये ऑफिशियल नोटिफिकेशन है, ठीक है। तो एक साल में दो बार Synopsis जमा करना होता है। अगर आपका एग्ज़ाम फिफ्थ सेमेस्टर का एग्ज़ाम की मैं बात कर रहा हूँ, अगर आपका फिफ्थ फिफ्थ सेमेस्टर का एग्ज़ाम जून में होने वाला है तो आपको इस जमा करना है अपना Synopsis, यानी कि फर्स्ट अप्रैल से लेकर तीस जून तक आपके पास वक्त रहता है जमा करने का Synopsis. अगर आपका एग्ज़ाम यानी कि फिफ्थ सेमेस्टर का एग्ज़ाम दिसंबर में होने वाला है तो आपके पास वक्त है एक अक्टूबर से लेकर इकतीस दिसंबर तक, ठीक है। तो ये डेट है इसका Synopsis जमा करने का। Synopsis आपको कहाँ जमा करना है? Synopsis आपको जमा करना है अपने रीजनल सेंटर में, ठीक है। तो याद रहे कि Synopsis आपको फिफ्थ सेमेस्टर में ही जमा करना है, फिफ्थ सेमेस्टर के एग्ज़ाम से पहले। अगर आपके फिफ्थ सेमेस्टर का एग्ज़ाम जून में होने वाला है तो आप इस चीज़ को फॉलो करेंगे, यानी इस डेट को फॉलो करेंगे। अगर आपके फिफ्थ सेमेस्टर का एग्ज़ाम दिसंबर में होने वाला है तो आप इस चीज़ को फॉलो करेंगे, ठीक है। Synopsis जब आप जमा कर देते हैं तो 30 दिन के बाद आपके पास एक अप्रूवल लेटर आता है और मे बी रिजेक्शन लेटर लेटर आता है। मैक्सिमम टाइम देखा गया है कि अप्रूवल लेटर आ जाता है IGNOU में, ठीक है, अगर आपने सही तरीके से अपना Synopsis बनाया है तो, वरना रिजेक्ट भी होता है। मैं ऐसा नहीं कहूँगा रिजेक्ट नहीं होता, रिजेक्ट भी होता है अगर आपने सही तरीके से बनाया नहीं है तो, ठीक है। सो अप्रूवल Synopsis आप जमा करते हैं उसके 30 दिनों के बाद आपको मिलता है, यानी कि लगभग 40 दिन लग जाते हैं। मैंने देखा हुआ 40 से 50 दिन लगभग लगते हैं उसका अप्रूवल आने में। उसके बाद आप अपना फर्दर Project बना सकते हैं। तो गाइज़ याद रहे कि BCA का जो IGNOU BCA का जो Synopsis है उसको जमा करने की जो डेट है वो डेट आप ध्यान में रखेंगे और उसका अप्रूवल लेटर आएगा आपके घर में बाय पोस्ट चालीस दिनों के बाद या फिर तीस दिनों के बाद। Thanks for watching.